आज मैं आपको बताना चाहरा हूं कि यह से 2021 में आपको लादना सी है और किस टाइप की टेक्नलोजी में आपको अच्छा करियर आप सुन्स मिल सकते हैं तो जैसे आपने देखा होगा भी कि technology बहुत ज्यादा change हो रही है अब हम बात करें कि आज से 5 साल पहले की अपन बात करते हैं और आज की बात करें तो मैं आपको सब्सक्राइशन देना चाहता हूं कि technology पूरी तरह से upgrade हो रही है बताना जाता हूं कि अभी आपके पास जो सबसे अच्छा अप्सन है बेटर आपसन है वो fully-stack development है कि आप fully-stack development में जाईए अब बहुस कम लोगों को पता है कि fully-stack होता क्या है तो मैं आपको clarify clarify करना जाता हूं कि fully-stack का मतलब यह होता है कि complete project development में प्रोजेट डव्लब्मेंड के अंदर जितने भी चीजें होती है उन्स सभी का नौले आपको थोड़ा-thोड़ा होना जी एसा नहीं पूला हुकर परफेक्शन होना छाइए येॉस्ट चीजों का परफेक्शन होना चीज जैसे आपको प्रोजेट डॉल्मेंटेशन हो थ सकते हैं किस तरीके से युवाई बना सकते हैं जहां से आप डियागराम किस तरीके से बना जाता है उजट कर दो अलग-छेट में हो चुका है पहला लेयर हो गया front end दूसरा हो गया आपका back end front end का मतलब बहुत सारे बच्चों को confusion होता है कि front end क्या है तो मैं आपको clarify करना चाहता हूँ कि front end का मतलब होता है UI आप UI आप तीन तरीके से बना सकते हो आपका UI ऐसा रहता है कि first UI आपका हम गोल सकते हैं कि आपका traditional UI है कि मतलब आप HTML का use कर सकते हो पर HTML के अंदर आप आज की rate में bootstrap implement करके उसको आप responsive UI कर सकते हो मतलब आप HTML, CSS और bootstrap के थरू भी front end implementation कर सकते हो पर यह थोड़ा सा traditional हो चुका है आप dynamic UI का age है generation है तो dynamic UI के लिए आपके लिए सबसे best option है कि आप React या Angular का use करें front end में क्योंकि 90% company requirement यह आ रही है कि आपको React और Angular React या Angular में से किसी एक का knowledge होना चाहिए आप backend की अपन बात करें तो backend में सबसे अच्छा implementation अभी चल रहा है Spring Boot एक बहुत अच्छा implementation है कि आप core Java करिए core Java आपके बाद advanced Java करिए और आप Spring Boot का knowledge get करिए ठीक है और third things है कि आप third है आपका Python अभी Python आप सीख रहे हो जैसे Python के अंदर बहुत साई चाहिए ठीक है तो आप एक full stack developers बन सकते हो तो full stack developer का मतलब यहीं हो गया कि आपके पास आप डो application आपको बनाना पड़ेगा एक application आपका front end होगा और दूसरा application आपका restful API होगा और वो restful API जो आपको बनाना है वो आप किसी ना किसी backend language का कर सकते हैं पाइफन के अंदर जैंगो रेश्ट API का यूज कर सकते हैं यह कि नोड लाइबरी का यूज करके आप restful API क्रेट कर सकते हैं डेटाबेस की बाते लिए बन किया जा है तो डेटाबेस में आपको अभी सबसे अच्छा database MongoDB चल रहा है क्योंकि noSQL अभी बहुत अच तो आप यह टेकनलोजी के अंदर आपको सबसे बेस्ट टेकनलोजी मैं सजेस्ट करता हूं तो मैं आपको तीन टेकनलोजी सजेस्ट करना जाता हूं सब्सक्राइबर्ण में और नोड सेकें सेकेंड यह है कि front-end में आप react सिकिए back-end में आप django rest api या django framework सिकिए मिलब Python के थूप और थर्ड यह है कि front end में आप react सिखिए और back end में आप java plus spring boot plus microservices यदि आपको इनका अच्छे से knowledge है तो आप यदि अपने resume में ये skill set करते हैं तो मैं आपको बिल्कुल severity के साथ बताना चाहता हूँ कि आपका placement में बहुत ज़्यादा help मिलेगा और ये सभी courses से दिया आप करना चाहते हो तो आप Shiva Concept Solution विजिट कर सकते हो www.sivaconceptsolution.com site पे आप जाएए आपको पूरी informations मिलेगे Thanks for this session